आप लोगों का दुवेधी किलासिस में बहुत बहुत स्वागत हैं तो अब हम लोग पढ़ेंगे सेल्थोयरी सेल्थोयरी बहुती सिंपल है और याद करने में भी आशान है सबसे पहले मैं सेल्थोयरी पढ़ाने से पहले कुछ इंट्रोड़क्शन की चीज़े हैं जो आपको बता दूँँ यह चीज़ें जो मैं बताने वाला हूँ इनको आपको समाईना है अच्छे से याद करने की बात जो है रिमेंबर करने की बात जो है वो थोड़ी दिर में आपको बताई जाएगी तो सबसे पहले यहां देखेंगे सेल थोरी के बारे में Introduction Selden observed the large varieties of the plant and the tissue and found all of them were composed of the cell Selden जो थे जैसे आपको पहले बता दिया है पिछली विडियोज में Selden जो थे वो बैग्यानिक थे उन्होंने observe किया रिचण किया Large varieties of plant बहुत सारी varieties के प्लांट को उन्होंने observe किया बहुत सारे प्लांट को लिया और फिर उनको निरिचण किया निरिचण करके उनमें देखा कि क्या है क्या नहीं है उन्हें curiosity थी इस बारे में कि आखिर ये plant किस तरीके से बनते हैं कौन सीफी चीज़ है जो इतने बड़े बड़े plant को बना देती है और एक छोटा सा plant किस तरीके से बड़ा होता चला जाता है और बहुत ही बड़ा हो जाता है तो कौन सी यह फी चीज़े हैं जो plant को बनाती तो यह सारी curiosities की बज़े से उन्होंने plant का अलग-अलग तरीके से observation किया अलग-अलग plant के tissue का observation किया तो उन्होंने cellden ने बहुत सारे verities के plant का observation किया and tissue का and found of all them and found all of them were composed of the cell और उन्होंने एक बात common देखी वो क्या थी कि यह सबके सब cell से मिलकर के बने हुए थे and found, found का मतलब होता है उन्होंने पाया all of them उन्होंने से सभी work and imposed of the cell सबके सीज़ के मिलकर के बने थे, cell से मिलकर के बने थे he concluded that उन्होंने निसकर्स निकाला अब यह बात उन्होंने जब देखी सारे के सारे जो प्लांट है उनके टिस्यू जो है वो cell से मिलकर के बने हुए है तो उन्होंने एक निसकर्स निकाला, क्या निसकर्स निकाला cell are ultimate and the basic unit that form the structure of the plant tissue cell जो है वही एक ऐसी unit है जो प्लांट को बनाती है और उससे छोटा प्लांट को बनाने वाली कोई भी और unit नहीं है तो उन्होंने इस बात को माल लिया कि प्लांट जो है वो फिर्प किस से मिलकर के बने हुए है cell से मिलकर के बने हुए है दूफरी बात उधरी आपके एक और बैग्यानिक थी जिनका नाम था स्वान आपके बहुत थी नहीं नहीं होती और वहान चाहाे है अन्हों ने भी बहुत सारे आनीमल के टिस्थ्यू को और और उनके मतलब अब्द किया अब्द करने के बाद में उन्होंने कुछ चीज़ें पाई वो चीज़ें क्या थी in the cell of the animal they have only very thin limiting membrane उन्होंने पहले ते ये बात देखी कि जो cell थी animals की उनकी जो है cell वाल नहीं होती ये उन्होंने देखा साथ में देखा कि उनके उपर सिर्फ एक क्या थी cell membrane थी जिसकी भी एक सीमा थी which we call today as the plasma membrane उफी cell membrane को आज हम लोग plasma membrane के नाम से जानते हैं दुफरी बात swan found that interior of both the animal and the plant were almost the same swan ने ये भी देखा जो interior था किसका plant का और animal cell का दोनों का ही बिल्कुल सेम था swan found that interior of both the animal and the plant cells were almost same लगव बिल्कुल वो सेम थे तो इस तरीके से यह आमने देखा कि cell theory के introduction के बारे में कि cell theory को पूरी तरीके से discover करने में अगर किसी की contribution रहा है किसी का युगदान रहा है तो उस sheldon थे और swan थे ये दोनों बैग्यानिकों का बहुत बड़ा युगदान रहा है इन्हीं की बज़े से आपका cell theory सामने आई सबसे पहले cell theory इन्होंने ही हमारे सामने रखी थी तो फिलाल हम यहाँ पर bird meaning session में आप देखेंगे कि क्या-क्या किसका क्या मतलब है तो नाम है और निच्छड किया लाजमान होता है बहुत बेरेटीज होते हैं प्रकार plant पहुते हैं आपके उतक हिंदी में उतक पढ़ते हैं पर इंग्लिस में इसे टिश्यू पढ़ते हैं टिश्यू को हिंदी में पढ़ते हैं उतक अच्छा इंग्लिस में अगर इसकी definition दी जाए टिश्यू की तो group of cell non-age टिश्यू, cellों का group ही आपका टिश्यू कहलाता है found मतलब पाया all of them उनमें से सभी were मतलब थे composed of cell, cell के बने हुए मतलब वो सारे के सारे टिश्यू, cell से मिल करके बने हुए थे दूफरी बात, he concluded उन्होंने निसकर्ष निकाला that की cells, cell है ultimate and the basic ultimate ultimate का मतलब है ultimate, उससे छोटा और उससे बड़ा कुछ नहीं and the basic आधार भूत, unit एकाई, that form the structure, that माने, जो form माने बनाती है, structure of the plant tissue, if structure होता है फरचना, plant tissue, पौधे के tissue की फरचना बनाती है, कौन बनाती है cell swan at the same time, swan उसी समय पर observe the many type of the animal, तो swan नाम है, same time उसी समय जब ये अपनी खोज कर रहते हैं, उसी समय observe निच्छड किया, उनोंने many, माने, बहुत से type माने होते हैं, प्रकार of animal tissue, तो बहुत से प्रकार के animal tissue की उनोंने निच्छड किया he, वह है, observe वही निच्छड किया, there there, वहाँ एज नो cell वाल, उनोंने देखा कि उनके अंदर कोई cell वाल नहीं थी, in the cell. cell के अंदर of animal, किसके cell के अंदर, animal के cell के अंदर, they have only, उनोंने देखा they have only, they माने, they have माने रखते है, only केवल, very माने होता, बहुत, thin limiting, thin माने होता है पतली, limiting membrane, एक सीमा में में रखते हैं, लगी होती ऊपर वो भी एक सीमा में होती है विच्च वी कॉल टुडे अज प्लाज्मा मेंब्रेन आज हम उसको modern समय में उसका नाम दे रखा है हमने प्लाज्मा मेंब्रेन आज हम उसे प्लाज्मा मेंब्रेन के नाम से बलाते हैं P L A S M A M E M B A R A N swan found, swan ने पाया, क्या पाया, that interior of both the animal and plant, animal और plant का जो interior होता है, animal और plant cell का जो interior हिस्सा है, अंदर का जो हिस्सा है, were almost same, बिल्कुल लगवग वो बिल्कुल कैफे थे, ज्यादतर, almost का मतलब है ज्यादतर, same मतलब समान, ज्यादतर उनके अंदर की जो हिस्से थे, वो शमान थे, तो इस तरीके से आपका इस cell theory का introduction हो गया, अब हम देखेंगे cell theory के बारे में, तो सबसे पहले हम देखेंगे cell theory of the selden and the swan, तो अब हम सबसे पहले जो देखने बाले हैं, सेल्डेन और swan की cell theory को, उसके बाद में आपका modern cell theory है, वो भी हम इसी वीडियो की सीरीज में देखेंगे, तो फिलाल हम देखते हैं कि सेल्डेन जो थे और swan की theory जो थी cell की, उसमें उन्होंने क्या-क्या point दिये थे, क्या-क्या मतलब मुखे बातें थी, सबसे पहले, all living beings are the component of the cell, सबसे पहले बात तो ये clear हो जाती है, कि सारे के सारे living beings जो हैं, वो सेल्से मिल करके बने होते हैं, दौनों नहीं ये बात को confirm किया, कैसे confirm किया, वो आपको थोड़े देर पहले बताया था मैंने, और नहीं बहुत सारे plant का observation किया, बहुत सारे plant का निरी छड़ किया, दूफरी बात, cell is the smallest unit in which life can exist, cell ही एक छोटी सबसे unit है, जिसमें life exist करती है, ये बात भी इनी के cell theory से सामने आई, अगला, all cell are basically similar in chemical, जितनी भी cell होती हैं, वो basically chemical composition की बात की जाए, chemical अगर संगटन की बात की जाए, तो बिलकुल सेम होती है, chemical reactions हैं, और जो chemical जो पाई जाते हैं, उनके अंदर वो शेम होते हैं, ये उन्होंने कहा, किसने कहा ये, cell theory में कहा, किसने, cell dyn ने और swan ने, अब आता है, साथ मनोंने ये भी कहा कि metabolic जो activities हैं, जैसे मैंने बताया भी रशाइनी किरियाएं भी लगभक सेम तरीके से होती हैं, the function of the organism, are due to the interaction of the confitunate cell, the cell जो function करते हैं, और गिने बताया है कि जो आज भी जीव जन्तु जो function कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, बोल रहे हैं, हस रहे हैं, ये हम लोग जो कर रहे हैं, और जानबर भी अब ये अलग अलग तरह के टूटीज करते हैं, वो सब इफली कर पाते हैं, क्योंकि cell जो बॉड़ी में लगी हुई हैं, वो प्रॉपर तरीके से सही डंग से काम करती हैं, अगर cell ही जब काम नहीं करेगी इस बॉड़ी के अंदर, तो पूरी बॉड़ी किस तरीके से काम कर लेगी, suppose that ये माल लोग कि हमारी आँखे हैं, और हमारी आँखों की अंदर की cell हैं काम करना बंद कर दें, तो हमारी आँखे काम करना बंद कर देंगी, automatically, क्योंकि आँखों का पूरा जो कारे है, होने का, वो सब depend करता है, cell के ऊपर, और cell नहीं काम करना बंद कर दिया, तो हमारी आँखे काम करना बंद कर दें, अगला आता है, cell could be generated spontaneously, like crystal, जैसे crystal, एक crystal है आपका, चीनी का दाना से तोड़ दो, तो दो हो जाते हैं, इसी तरीके से cell हैं, जो होती हैं, जब adult हो जाती हैं, बिक्सित हो करके, तो वो भी दो टुकड़ों में तूट जाती है, जैसे मारलो कि यह आपकी एक cell है, तो यह इसका nucleus है, तो यह दो cell हो में आगे चलके तूट जाएगी, एक cell यहाँ बन जाएगी, और एक cell यहाँ बन और यह भी आपकी हो जाएगी daughter cell, तो इस तरीके से क्या है कि crystal की तरह यह चूट जाती है, अब जैसे crystal के कई सारी टुकड़े हो जाते हैं, ऐसे cell को भी हो जाते हैं, जो आप बढ़ोगे आगे चलके, multi cell division पढ़ोगे, और single cell division पढ़ोगे, binary division पढ़ोगे, multiple fusion पढ़ोगे, यह सब एकी नाम है, जब आप इनको पढ़ोगे तो सही से आपको जनकारी में आ जाएंगे, cell could be generated spontanancy like crystal, तो यह बात यहां से clear हो जाती है, थोड़ा बढ़ मीनिंग, session में कुछ बढ़ मीनिंग देख लेते हैं, living wing सभी को मालूम है, जीबित प्राणी होता है, इसका मतलब of the cell, cell से मिलकर के बने होते हैं, cell से मिलकर बने होते हैं, ठीक है, अगला, small left unit, सबसे छोटी इकाई, अच्छा, exist का मतलब होगा, अफ्टित तो, अफ्टित तो मतलब होता है, वो पफ्थित हो रहे, जैसे मैं अभी हैं पफ्थित हूँ, तो मैं exist करता हूँ, अगर मैं जब death हो जाए, या कुछ हो जाए, तो यह क्या होगा, मैं आगे फिर और ज्यादा exist, नहीं करूंगा All cells are basically similar अगर देखा जाए तो जो basic बातें जो है मूल बातें जो हैं सेलों में similar होती है similar का मतलब होता है समान मूल रूप से यह इसका मतलब हो गया basically का metabolic activities होता है रसाइनिक किरिया है M E T A Meta Boy Lick activities का मतलब हो जाता है रसाइनिक किरिया है रसाइनिक किरिया है ठीक है तो यह रसाइनिक किरिया है हो गया function of the function होते हैं कारे function of the organism are due to due to मतलब होता है के कारण due to का मतलब होता है के कारण due to due to का मतलब क्या होता है के कारण interaction होता है इंटेक्शन का मतलब एक दूसरे के काम में दखल अंदाजी देना या फिर एक दूसरे से परस पर कुछ चीजों को सेर करना वो इंटेक्शन कहलाता है अबियब का मतलब होता है जैसे आप लोग घर पे चाय बनाते हों चाय के अबियब कौन कौन से होते हैं चीनी पानी तो यह इस तरीके फे चीनी है पानी है चाय की पती है वो चाय के कॉंफिटिम्ट हो गए ऐसे ही सैल जो है औरिवन का कॉंफिटिम्ट होता है क्योंकि जो औरिवन किस से बनता है चैल से मिल करके बनता है cell could be generated generated उत्पन हो सकती है पैदा हो सकती है उत्पन हो सकती है ठीक है spontaneously का मतलब होता है अपने आप अपने आप like like मतलब होता है की तरह crystal crystal होता है एक दाना चीनी जैसा वो crystal कहलाते है ठीक है तो ये तो आपका बड़ मीनिंग सहसन हो गया बड़ मीनिंग में जो भी बड़ मीनिंग आपको difficult लगे है मुझे लगे आपको लग सकते हैं वो मैंने लख दिये कुछ बड़ मीनिंग फिर भी एगर रह गए है उनका मतलब तुम्हें नहीं समय में आ रहा है तो आप यहां फे ये कॉपी करने के बाद में आपकी जो dictionary उससे ढूम सकते हैं ठीक है आगे की चीज़ें आगे की वीडियो में देखने को मिलेगी ठैंक यू झाल